हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। वैसे तो Israel और iran के बीच में रिलेशन बेहद ख़राब है और इस ख़राब रिलेशन के पीछे बहुत सारे वजह हैं, लेकिन इसी महीने के एक और दो तारीख के बीच में डमास्कस सीरिया में iran के कॉन्सुलेट के ऊपर अटैक किया जाता है, जिस अटैक में सात हाई रैंकिंग ईरानियन ऑफिशियल्स की जान जाती है और इस अटैक के पीछे Israel का हाथ होता है। जैसे ही ये सारे न्यूज़ पब्लिक डोमेन में आता है, वैसे ही iran के सुप्रीम लीडर यानी अली खुमेनी, इनका भी स्टेटमेंट आता है और वो ये कहते हैं कि iran इस अटैक का बदला लेगा और ये बदला कुछ इस तरीके से रहेगा कि Israel इस बदला को कभी भूल नहीं पाएगा। इंडियन टाइम के हिसाब से 12 अप्रैल के दोपहर से लेकर शाम तक बहुत सारे ऐसे अपडेट्स आने शुरू हो गए जहां पे ये कहा जा रहा था कि iran अगले 24 से 48 घंटा में Israel के ऊपर अटैक करेगा। इसी बीच अभी लगभग रात के साढ़े बारह पौने एक बजे तेरह अप्रैल के ठीक इससे एक घंटा पहले कुछ न्यूज आने शुरू हुए जहां पे ये बताया जा रहा है कि Hezbollah ने कुछ टारगेटेड तरीके से Rockets दागे Israel में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमारे पास लेटेस्ट इंफॉर्मेशन क्या है और किस तरीके से ये Israel और Hamas के बीच में वॉर एक ग्लोबल वॉर की तरफ बढ़ रहा है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। एज एन इंडियन हमारे लिए बेहद ज़रूरी होता है कि इस टाइप के न्यूज़ को हम बहुत ही न्यूट्रल तरीके से देखें, ना ही तो हम Israel को फेवर करें, ना ही तो हम iran को फेवर करें, और हम फोकस करें कि क्या सही है और क्या गलत है। तो आप यहाँ पे टाइम देख सकते हैं 12 अप्रैल का रात का साढ़े ग्यारह बजे, जहां पे ये कहा जा रहा है कि लगभग 12 से भी अधिक मिसाइल्स दागे गए हैं नॉर्दर्न Israel में। क्योंकि ये इंसिडेंट अभी भी चल रहा है तो एग्जैक्टली ये बोल पाना मुश्किल है कि ग्राउंड पे क्या सिचुएशन है और एग्जैक्टली Hezbollah ने कितने सारे मिसाइल्स को दागे हैं और उसके बाद क्या हुआ। और ये आप बाकायदा देख सकते हैं Times of Israel का होम पेज, जहां पे आपको ऐसे मल्टीपल आर्टिकल्स मिल जाएंगे जो सिर्फ और सिर्फ iran और Israel के न्यूज़ से ही भरे पड़े हुए हैं। अब अगर आप Times of Israel को अगर आप पढ़ेंगे तो क्योंकि ये Israel का ही न्यूज़ एजेंसी है तो हम ये मान के चलते हैं कि बहुत सारे यहाँ पे जो आर्टिकल्स होंगे वो डायरेक्टली गवर्नमेंट को फेवर करेंगे। लेकिन उसके बावजूद भी इस पूरे होम पेज का मैंने छः से सात मैंने आर्टिकल्स पढ़े, जहां पे मैं बहुत ही ऑनेस्ट तरीके से ये बोल सकता हूँ कि इसमें आधा से भी अधिक ऐसे आर्टिकल्स हैं जो बता रहा है कि किसी भी टाइम पे अगर बेंजामिन नेतन्याहू चाहते तो Israel और Hamas के बीच में जो वॉर था उसे रोका जा सकता था। इसमें कोई डाउट नहीं है कि Israel और Hamas वॉर में है, लेकिन जिस तरीके से Israel कॉमन सिविलियंस को टारगेट कर रहा है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये बाकायदा यूनाइटेड नेशंस में ऐसे मल्टीपल रिपोर्ट्स पब्लिश किए गए हैं, सबमिट किए गए हैं, जहां पे ये बहुत ही स्पष्ट शब्दों में कहा जा रहा है कि Israel अब वॉर क्राइम कर रहा है, वो अब टारगेटेड तरीके से जो लोग Gaza में रह रहे हैं उनको मार रहा है। और इस पूरे इंसिडेंट के पीछे Israel के साथ कोई एक देश सबसे बड़ा रिस्पॉन्सिबल है तो वो है यूएसए। ये आप बाकायदा देख सकते हैं यूनाइटेड नेशन का स्टेटमेंट जहां पे ये कह रहे हैं कि कुछ ह्यूमैनिटेरियन एड Gaza में जा रहा था जिसको कि Israel के फोर्सेस ने रोक लिया। उसके बाद का अगर आप आर्टिकल देखेंगे ठीक लगभग कुछ एक घंटा पहले का, जहां पे ये कह जहां पे ये कहा जा रहा है आयरलैंड के द्वारा कि वो बाकायदा पैलेस्टीन को एक कंप्लीट स्टेटहुड देंगे, कहने का मतलब एक कंप्लीट देश का रिकॉग्निशन देंगे। तो ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा जो वेस्टर्न कंट्रीज है या पूरा का पूरा जो दुनिया है वो Israel और यूएस के साथ ही खड़ा है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं ना कि सिर्फ यूएस में, Israel में, बल्कि ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड जो अब ये मानना शुरू कर दिए हैं कि Israel जो कर रहा है वो कंप्लीट तरीके से वॉर क्राइम है। उसके बाद ये भी आर्टिकल छपा है Times of Israel में ही, जहां पे ये बताया जा रहा है कि जब से Israel और Hamas के बीच में वॉर शुरू हुआ है तब से जो कॉमन Israel के लोग हैं वो काफ़ी स्ट्रेस्ड हो गए हैं, वो काफ़ी एंजाइटी में चले गए हैं। और कहीं ना कहीं एक चीज़ हम कह सकते हैं कि जो कॉमन सिविलियंस होते हैं, चाहे वो कहीं के भी हो, उनको वॉर से कोई मतलब नहीं होता है। वो ये कभी नहीं चाहते हैं कि उनके देश में वॉर हो, या वो कभी नहीं चाहते हैं कि जो पड़ोसी मुल्क है उनके साथ उनका रिलेशन खराब हो। अब क्योंकि जो सिचुएशन हो रखा है Israel में वो काफ़ी टेंस्ड है, एक कंप्लीट वॉर लाइक सिचुएशन है, तो एक स्टेटमेंट कह लें दिया गया है पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स के द्वारा, जहां पे ये कहा जा रहा है कि रिसेंट जब से वॉर शुरू हुआ है तब से बहुत सारे इजरायलीज जो हैं वो सिगरेट कह लें या कुछ ऐसे नशीले पदार्थ को वो कंज्यूम करना शुरू कर दिए हैं। ये आपको मैं Times of Israel का ही एक दूसरा आर्टिकल दिखा रहा हूं, जहां पे चैनल 12 ने दो नेगोशिएटर का इंटरव्यू लिया। नेगोशिएटर कौन थे? तो ये वो लोग थे जो Hamas से बातचीत कर रहे थे, क्योंकि Hamas के पास लगभग कुछ 250 इजरायलीज को वो बंदी बना के रखे थे। तो जो नेगोशिएटर है उनका कहने का साफ और स्पष्ट मतलब है, एज पर चैनल 12 इंटरव्यू, उनका कहने का मतलब है कि बेंजामिन नेतन्याहू इस वॉर को और भी लंबा खींच रहे हैं और उनका कोई भी इरादा नहीं था हॉस्टेजेस को Hamas से वापस Israel लाने का। और ये बाकायदा पब्लिक डोमेन में इंफॉर्मेशन है, अगर आप चाहें तो आप जाके इसको खुद से भी पढ़ सकते हैं। सो इन अ वे अगर आप ये समझें कि जो कॉमन सिविलियंस हैं, चाहे वो Israel के हों, चाहे वो खुद पैलेस्टीन के हो, चाहे वो यूएस के हो, अब सभी को ये समझ में आना शुरू हो गया है कि किस तरीके से अपने आप को रेलिवेंट बना के रखने के लिए अब वॉर को और लंबा खींचा जा रहा है। और एज एन इंडियन कहीं ना कहीं हमें भी इसका भुगतान भरना पड़ेगा। अगर इन केस रेड सी या गल्फ ऑफ एडन किसी तरीके से ब्लॉक हो जाता है तो भारत में जो सामान आने का जो स्पीड है वो घट जाएगा, तो एज अ रिजल्ट इन्फ्लेशन बढ़ने का चांसेस काफी हाई हो जाता है। क्योंकि Israel और Hamas के वॉर को हम कह सकते हैं कि बहुत हद तक यूएसए फंड कर रहा है। एक तरफ से यूएसए Israel को वेपन भी दे रहा, पैसे भी दे रहा, तो कहीं ना कहीं वेस्टर्न कंट्रीज भी अब स्टैंड लेना शुरू कर दिए हैं और वो ये कह रहे हैं कि Israel के ऊपर सैंक्शन लगाना चाहिए। इसमें से एक नाम जो बढ़ चढ़ कर हम सुनते रहे हैं वो है फ्रांस। फ्रांस इस वॉर के खिलाफ बहुत शुरू से था और उसका मानना था कि कहीं ना कहीं डायलॉग और डिप्लोमेसी ही है जो Israel और पैलेस्टीन के बीच में शांति ला सकता है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.